नरेंद्र मोदी जी लोकतंत्र नहीं चाहते। एम्प्लॉयमेंट के मुद्दे हैं, इन्फ्लेशन के मुद्दे हैं, डेमोक्रेसी को बीजेपी सरकार खत्म कर रही है। जॉइंट पार्लियामेंट कमेटी की मांग है, उस मांग को वो नहीं मान रहे हैं।
नमस्कार, मैं हूं कपिल और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। अगर बात करी जाए rahul gandhi की तो उनकी लोकसभा सदस्यता रद्द कर दी गई है और इसको लेकर सियासी बवाल मचा हुआ है। आप देखिए, एक विपक्ष की बैठक बुलाई गई है और ये बैठक mallikarjun kharge ने बुलाई है। आपको हम दिखा रहे हैं खास वीडियो, जिस वीडियो में आपको तमाम जो नेता है वो नजर आएंगे। आपकी स्क्रीन पर ये वीडियो है, इस वीडियो में देखिए आपको नजर आ रहे होंगे एस टी हसन जो अखिलेश यादव के बड़े नेता हैं, सांसद हैं, और उनके साथ साथ इस वीडियो में जयराम रमेश नजर आ रहे हैं और तमाम नेता जो है वो आप देख रहे होंगे। तो क्या ये माना जाए कि विपक्ष इस बड़े मुद्दे पर साथ आता हुआ नजर आ रहा है? क्योंकि अखिलेश यादव अगर rahul gandhi के समर्थन में बोलते हैं तो ये माना जा सकता है, क्योंकि कहीं ना कहीं अखिलेश को ये डर है कि अगला नंबर उनका भी हो सकता है। लेकिन आप देखिए कि उनके अलावा अरविंद केजरीवाल जो हैं वो भी कहीं ना कहीं समर्थन में बयान देते हुए नजर आते हैं। तो जिस तरीके से तमाम चीज़ें यहाँ पर बदलती हुई नज़र आ रही हैं, ये माना जा सकता है कि 2024 का जो लोकसभा चुनाव है उस चुनाव को विपक्ष एक साथ लड़ता हुआ नजर आए। हालांकि ममता बनर्जी जो है वो अब अलग रुख उन्होंने अख्तियार किया हुआ है। आप देखिए किसी भी मुद्दे पर वो कांग्रेस के समर्थन में बयान नहीं दे रही हैं और मायावती का भी कुछ ऐसा ही हाल है, यानी कि जो एम फैक्टर वाले नेता हैं वो इस लिस्ट से, इस विपक्ष से दूर दूर नजर आ रहे हैं। लेकिन जो बड़े-बड़े नेता हैं, जिसमें नीतीश कुमार का नाम शामिल है, जिसमें के सी आर का नाम शामिल है, जिसमें अखिलेश का नाम है, जिसमें अरविंद केजरीवाल का नाम है, ये तमाम ऐसे नेता हैं जो कहीं ना कहीं कांग्रेस के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चल रहे हैं। और उद्धव ठाकरे की अगर बात करी जाए तो जिस तरीके से उनकी शिवसेना उनसे छीनी गई थी, मोदी शाह के खिलाफ उनके अंदर बहुत ज़्यादा नफरत है और इसी नफरत को जो है वो कई बार बाहर निकाला गया है बयान के ज़रिए। तो अब क्या लगता है आपको कि mallikarjun kharge अपना जो राजनीतिक अनुभव है 50 सालों का, उसका यूज़ करते हुए बीजेपी को एक बड़ा झटका देंगे? और क्या mallikarjun kharge वापस संसद में वापसी rahul gandhi की करा पाएंगे? ये तमाम ऐसे सवाल हैं जो साल 2024 के चुनाव से पहले खड़े होते हुए नजर आ रहे हैं। इस रिपोर्ट को ख़त्म करने से पहले ये भी आपको बता दें कि डिप्टी सीएम जो मनीष सिसोदिया हैं उनके ऊपर सीबीआई ईडी का शिकंजा कसता है। बिहार में अगर बात करी जाए तो लालू यादव के ऊपर शिकंजा कसता है। उसके बाद आप देखिए अगर किसी और राज्य में जाएं तो महाराष्ट्र में शिकंजा कसता है। तो ये माना जा सकता है कि हर जगह पर कुछ ऐसी ही स्थिति फ़िलहाल देखी जा रही है। और सवाल यही है कि mallikarjun kharge एक बड़ा फैसला क्या लेते हुए नजर आएंगे। फिलहाल हमारी इस खास पेशकश में इतना ही। देखते रहिए NEXT9NEWS।
प्रोटेस्ट इसलिए है कि डेमोक्रेसी को बीजेपी सरकार खत्म कर रही है। नरेंद्र मोदी जी लोकतंत्र नहीं चाहते और बोलने की आज़ादी भी नहीं दे रहे हैं और जो लोग सत्य बोलते हैं उनको जेल में डालने की पूरी उनकी कोशिश है, इसीलिए हम लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं। और हमारी जो जॉइंट पार्लियामेंट कमेटी की मांग है, उस मांग को वो नहीं मान रहे हैं और हम ये चाहते हैं सत्य बाहर आ जाओ। और अदानी ने जो इतने पैसे केवल ढाई साल में अगर उसकी संपत्ति बढ़ी है, इसके क्या-क्या कारण हो सकते हैं और अगर ऐसा कोई उनके पास जादू है, ढाई साल में ढाई बारह लाख करोड़ रुपए बना सकते हैं, हम भी देश के लोगों को बताएंगे, देखो भाई ढाई साल में बारह लाख करोड़ मोदी जी ने उनको मुनाफा कर दिया, वो रास्ते तुम भी अपनाओ, ऐसा उनको कहेंगे। अगर उसी लिए हम उसकी सत्यता जानते हैं, वो क्या जादू है इतना पैसा बनाने का, लोगों को मालूम होगा। अगर जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी बिठाएंगे, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स है, कहाँ-कहाँ से लाए, कहाँ गए थे, किससे मिले थे, ये सब बाहर आ जाएगा।
सर, सत्याग्रह जो आपने कल किया था उसको पर्सनल और फेक सत्याग्रह कह रहे हैं बीजेपी।
नहीं तो बीजेपी हमेशा यही करती है, पर्सनल और फेक क्या है, पर्सनल क्या है? अरे जो मुद्दे उठा रहे हैं वो जनता के मुद्दे हैं, अनएम्प्लॉयमेंट के मुद्दे हैं, इन्फ्लेशन के मुद्दे हैं। जो लोग पैसे एलआईसी में डाले हैं, बैंक में डाले हैं, उनके पैसे डूब रहे हैं, तो आ, आ, ये पर्सनल होता है? पर्सनल कोई हमारी संपत्ति की झगड़ा है? लोगों के लिए लड़ रहे हैं, डेमोक्रेसी के लिए लड़ रहे हैं और देश में डेमोक्रेसी कायम रखने के लिए हम पूरी कोशिश कर रहे हैं, तो इसके लिए पर्सनल का सवाल ही नहीं आता, जनता के लिए लड़ रहे हैं।
सर आज विपक्ष की बैठक में टीएमसी भी आने वाली है, क्या लगता है rahul gandhi पर हुई कार्रवाई से विपक्षी एकजुटता मजबूत हुई है?
चलिए, क्या
सर ऑपोजिशन यूनिटी मजबूत हुई है राहुल जी पर एक्शन से, क्योंकि टीएमसी भी आज आ रही है आप लोगों की मीटिंग में।
अब देखिए, मैं तो सबको धन्यवाद देता हूं जो लोग आ, इस आ, एक आ, मुहिम को उन्होंने सपोर्ट किया, इसीलिए मैं कल भी धन्यवाद दिया, आज भी सभी को मैं धन्यवाद देता हूं जो लोग डेमोक्रेसी को बचाने के लिए, संविधान को बचाने के लिए और जनता के हिफाजत के लिए कोई भी आते हैं तो उनका हम स्वागत करते हैं और जो सपोर्ट करते हैं उनको हृदय से धन्यवाद।